पाइन मार्टिन्स पिश्वास करेंगे कि इसने इतने बड़े पैंडा को कैसे इतना घायल कर दिया है जिससे वो ना तो ठीक से चल पा रहा है और ना ही बैठ पा रहा है इस घायल पैंडा को सिचुवान में कुछ रेंजर्स ने दर्द में देखा तो तुरंत होस्पिटल में एड्मिट कराया जहां डॉक्टर्स ने काफी मुश्किल से इस तीन साल के पैंडा की जान बचाए इसकी अलावा 2016 में न्यूस पेपर में छपी इस खबर को भी देखिए जहां बड़े बड़े शब्दों में लिखा हुआ है पाइन मार्टिन अटाक्स शीप अब शायद आपको समझाएग कान गोल होते हैं छोटे बैर होते हैं लंबा शरीर होता है जो इन जानवरों से साइज में थोड़ा बड़ा होता है इनका वजन करीब 1-2 किलो के बीच में होता है और नाक से पूच की लंबाई करीब 60-70 cm होती है इनके वजन और लंबाई की तुलना बिलने से की जा सकती ह वही अगर बात करें इनकी appearance की तो इनकी body पर brown fur होता है इसके साथ ही इनकी गले और chest का हिस्सा हलका पीला होता है ये जानवर किसी भी उचाई वाली जगह पर तेजी और आसानी के साथ चड़ सकते है जिसमें इनकी लंबी पूच, balancing में और लंबे पंजो पर fur इनको grip बनाने म ही चड़ सकते है क्या आपको पता है कि pine martins कहा रहते है मतलब pine martins की habitat क्या है pine martins के नाम से ही शायद बहुत लोगों ने guess कर लिया होगा कि ये pine trees पर रहते है इसके साथ ही इनको rocky areas, scrubs और cliffs पर रहना भी पसंद है ये मासूम सा दिखने वाला जानवर योरोप के साथ ही northern central Scotland मे भी पाय जाते है हाला कि southern Scotland में भी इनकी कुछ संक्या देखी जाती है pine martins को पेडों के छेदों में अकेला रहना काफी पसंद होता है और ये सिर्फ बीडिंग के लिए summers में इखटा होते है ये जानवर अपनी ही territory में रहते है और एक pine martin अपने लिए काफी बड़ा area cover करता है जिसमें males, females के मुकाबले ज्यादा बड़ी territory में रहते है अब आपको बताते है कि ये क्या खाते है यानी इनकी diet वैसे तो pine martin काफी अच्छे climbers होते है लेकिन वो अपना ज्यादा तरखाना जमीन से लेते है इनका main food source, birds, insects और छोटे mammals होते है जैसे wolves और rabbit, berries और अंडे इनके लिए एक tasty meal होते है, इसके अलाबा ये गिलहरी की किसी भी प्रजाती को अपना खाना बनाने से पीछे नहीं हटते, फिर जाहे वो grey squirrels ही क्यों ना हो, इतना ही नहीं, ये मौका मिलने पर किसी भी बड़े जानवर पर भी हमला बोल देते है, pine martin अपने बच्चों के लिए जादा दर चूजे का शिकार करते है, इनको मारने में pine martin को जरा जा भी दुख नहीं होता, क्योंकि ये इन छोटे जीवों का शिकार अपने बच्चों के लिए करते है, ये चूजों को अपने बच्चों के लिए अपने डैन में भी ले जाते है, लेकिन ये बड़े किसी जानवर पर इस तरह की pine martin के दात है, अगर बात करे pine martin के जनम लेने की, तो female pine martin एक बार में 2-5 kids को मार्च से एप्रिल के बीच में जनम देती है, kids अंधे और बिना बालों के पैदा होते है, और ये बच्चे 6 हफतों तक पूरी तरह अपनी माँ पर निरबर होते है 6 हफतों के बाद ये अपने डेन से बाहर निकलना शुरू करते है, और खुद से explore करना सीखते है, हाला कि छोटे pine martin 6-12 महीनों तक अपनी मा के साथ ही रहते है, जब तक ये अपनी खुद की territories ना बना ले अब हम आपको दिखाते है pine martin के कुछ हमलों के वीडियोस, जिनको देखने में आपको काफी मत ऐसे हाथ पैर चला कर खुद को बचा लेता है, और martin भी चला जाता है, लंगूर को भी लगता आपसाता है, और लंगूर पर हमला करने की कोशिश करता है, लेकिन लंगूर भ जैसे तो इंसानों को नुकसान नहीं पहुचाते है, लेकिन अगर उनको इंसानों से खत्रा महसूस होता है, तो वो उन पर भी हमला करने से नहीं खत्राते, एक बार एक फुटबॉल मैच के दोरान, पता नहीं कहां से pine martin मैदान में पहुच गया, गेम को बीच में ही रोक लेकिन थोड़ी ही देर में सब उल्टा अटैक कर देता है, और वो सीधा कुद्धे की गर्दन को दबोच लेता है, कुद्धा खुद को छोड़ाने की कोशिश करता है, लेकिन pine martin किसी भी कीमत पर उसको छोड़ने को तैयार नहीं है, pine martins को जंगलों में देखना थोड़ मुश्किल है, क्योंकि ये जादातर रात के समय में अपने बेलों से बाहर निकलते है, सर्दियों के समय में ये दिन के जादातर वक्त में अराम करते है, और रात के वक्त शिकार की तलाश में निकलते है, यही वज़ा है कि काफी लोग इनके बारे में नहीं जानते है, क्य जैसे ही खरगोश को देखता है बिना कुछ सोचे समझे सीधा उसकी गर्दन पर हमला कर देता है। पाइन मार्टिन के तेज दातों के वार से खरगोश जादा देर टिक नहीं पाता और जल्दी ही दम तोड़ देता है। जब खाने के लिए पाइन मार्टिन के पास अच्छे खाता है ताकि इतमिनान से अपने घर में वापस बैठ कर अपने शिकार का मज़ा उठा सके। अब यहां आपको समझने में थोड़ा सा समय लगेगा कि आखिर ये पाइन मार्टिन करना क्या चाहता है। गिलहरी के साथ पाइन मार्टिन की दुश्मनी पुरानी है या यह कहे कि गिलहरी के साथ इस जानवर को खेल न अच्छा लगता है। जो इसके जादातर समय गिलहरी के साथ पक्डम पकड़ाई जैसा खेल खेलते हुए देखा जाता है। अब आप इस वीडियो को ही देख लीजिए कैसे दोनों एक पेड़ पर गोल गोल घूम कर एक दूसरे के साथ खेल सा खेलते हुए दिखाई दे रहे है। लेकिन असल में तो पाइन मार्टिन गिलहरी का शिकार करने की फिराक में है और गिलहरी उससे बचने की कोशिश कर रही है। चानकी बॉक्स की तरफ बढ़ता है और सीधा उसके अंदर बैठी गिलहरी पर हमला कर देता है। जिस तरह इस पाइन मार्टिन ने इस गिलहरी को पकड़ा उसको देखकर ऐसा लगता है कि शायद इस पाइन मार्टिन को पता होता है गिलहरी ज्यादा तर कहा रहती है और कहा छिप सकती है। अगले वीडियो में एक मज़िदार वाइड लाइफ पैक्ट के साथ।